Hello friends, welcome to pktechnicalworld. Friends, today in this video I will explain the two main and basic theories of postcolonial literature, theory of appropriation and theory of abrogation. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ये जो दो मेन थीरीज़ है, theory of appropriation and theory of abrogation, इन दोनों को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। दोस्तों हमारे पास पोस्ट कॉलोनियल theories में, अ, वर्ल्ड सिस्टम theories, डिपेंडेंसी थीरी और मॉडर्नाइजेशन थीरी ये भी आते हैं, लेकिन उन तीनों को हम आगे एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम appropriation एंड abrogation इन दो थीरीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले आते हैं पोस्ट कॉलोनियल literature की तरफ कि postcolonial literature किसे कहते हैं। दोस्तों postcolonial literature वो लिटरेचर है जो लिखा गया है अगेंस्ट कॉलोनियल लिटरेचर, ठीक है। कॉलोनियल लिटरेचर का मतलब ये है कि जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान में आ गए या अफ्रीका में आ गए या दुनिया के जितनी भी कंट्रीज़ में ये चले गए, वहाँ पे इन लोगों ने अपनी कॉलोनीज़ बनाई, उन लोगों पे अपना जो कल्चर था वो इम्पोज किया, अपना लैंग्वेज जो था वो इम्पोज किया, ठीक है। उन लोगों को लूटा गया, उन लोगों को मतलब सोशलाइज करने के नाम पे उन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ियाँ हुई। तो उन नाइंसाफ़ियों को छुपाने के लिए उन लोगों ने अपना एक लिटरेचर लिखा, नावल्स लिखे, स्टोरीज़ लिखे, डिफरेंट नवेलाज लिखे। तो उसमें उन लोगों ने अपने आप को डिफेंड किया, क्या कहा कि हम आए थे इन लोगों को सोशलाइज करने के लिए, इन लोगों का कल्चर नहीं था, हमने उन लोगों को कल्चर दिया, इन लोगों का लैंग्वेज नहीं था, हमने इन लोगों को लैंग्वेज दिया, इन लोगों का रिलीजन नहीं था, इन लोगों में एथिक्स नहीं थे, मोरालिटी नहीं थी, सेक्स में नहीं थे। तो मतलब भला जो इल्ज़ाम थे इन लोगों पे लगाए जो कोलोनाइज्ड थे, ठीक है, मतलब जिन लोगों पे इन्होंने हुकूमत की, जैसा कि हिंदुस्तानियों पे या अफ्रीकन लोगों पे या जितने भी मतलब दूसरे, अ, जो उन लोगों ने कॉलोनीज़ बनाई थी, तो इन लोगों ने एक लिटरेचर भी लिखा, तो उसमें इन लोगों ने अपने आप को डिफेंड किया। लेकिन जब अंग्रेज़ चले गए तो यहाँ पे जो कोलोनाइज्ड राइटर थे, आज़ादी के बाद इन्होंने उन लोगों के जो एलिगेशंस थे, इन लोगों की जो इल्ज़ामात थी और जिन मकासद के लिए वो लोग आए थे, उनको इन लोगों ने एक्सप्लेन किया डिटेल में, दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज़ तक, डिफरेंट लोगों तक अपना आवाज़, अपनी जो फीलिंग्स थी, अपनी जो थाट्स थी, उनके साथ जो मुजालिम हुए थे उनको पहुंचा दिया। तो ये जो पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर था, it was the reaction against colonial literature.
Colonial literature means the literature written by English people during the time of colonization, during the time period of English people. तो फिर क्या हुआ कि हमारे साथ डिफरेंट राइटर आ गए अंग्रेज़ों के चले जाने के बाद, जिन लोगों ने अपना जो डिफेंस था वो किया, अपनी कल्चर को डिफेंड किया, अपनी लैंग्वेज को डिफेंड किया, मतलब जितने भी इल्ज़ामात थे वो रद्द किए। एडवर्ड सैयद क्या कहता है, जो कि फादर है postcolonial literature का, एडवर्ड सैयद कहता है कि ये लोग जो कहते हैं कि जो कोलोनाइज्ड लोग थे ये सेक्स मैनिक थे, उन लोगों की औरतें जो थी वो एग्जॉटिक थी। तो एडवर्ड सैयद कहते हैं कि असल में ये उन लोगों की अपनी औरतें जो थी वो सेक्स मैनिक थी, वो एग्जॉटिक थी, ना कि हमारी औरतें। हमारे रिलीजन में, हमारी कल्चर में रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, औरतों की अपनी मतलब हकूक़ है, औरतों के लिए एक लिमिट है। ये जो लोग आए हैं अंग्रेज़, ये उन लोगों की औरतों की खसूसियात हैं। दूसरा एलिगेशन उन लोगों ने लगाया था कि इन लोगों का कल्चर नहीं था, हम सोशलाइज करने के लिए आए थे। तो ये जो chinua Achebe था जिसने theory of appropriation पेश की थी, ये कहता है कि हमारा कल्चर था, हमारी लैंग्वेज थी, बहुत स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज थी, हमारे रूल्स एंड रेगुलेशन थे, लेकिन आप लोग हमें सोशलाइज करने के लिए नहीं आए थे, बल्कि आप लोग हमें लूटने के लिए आए थे। तो इसी तरह से हर राइटर ने, जितनी भी मतलब पाकिस्तानी राइटर्स हैं, इंडियन राइटर्स हैं, अफ्रीकन राइटर्स हैं, पैलेस्टीनियन राइटर्स हैं, जितनी भी हैं, एडवर्ड सैयद जो है वो पैलेस्टीनियन राइटर है, ठीक है। उन्होंने क्या किया कि उन लोगों का जो आ, मतलब एलिगेशंस थे, उन लोगों के जो इल्ज़ामात थे, उसको आंसर्ड किए, उनको रद्द करके ये ये जो चीज़ें थी उन लोगों ने इल्ज़ामात लगाए थे, ये उन पर दोबारा इम्पोज कर दिए। तो दोस्तों ये था postcolonial literature. अब आते हैं हम theory of abrogation की तरफ और theory of appropriation की तरफ। तो पहले है हमारे पास theory of abrogation. दोस्तों theory of abrogation जो है ये एक पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी है। अंग्रेज़ चले जाने के बाद इस थ्योरी को पेश किया था ngugi wa thaiangu ने। तो दोस्तों क्या हुआ था कि जब अंग्रेज़ यहाँ आए थे सब कंटिनेंट में या अफ्रीका चले गए, जहाँ पे भी चले गए थे, उन लोगों ने क्या किया था कि अपना कल्चर, अपना लैंग्वेज, अपना रिलीजन, मतलब डिफरेंट चीज़ें जो मतलब इन लोगों में थी वो उन लोगों पे इम्पोज की थी। तो उनमें फिर दो ग्रुप्स बन गए थे, जैसा कि हमारे पास इंडिया में सब कंटिनेंट में हमारे पास दो ग्रुप बन गए थे। एक अंग्रेज़ों की फॉलोअर थी, ये एक ग्रुप जो थी वो एंटी अंग्रेज़ थे, ठीक है। तो जो एंटी अंग्रेज़ थे वो कहते थे कि हम अंग्रेज़ों का लैंग्वेज भी नहीं सीखेंगे क्योंकि ये हमें ग़ुलाम बनाते हैं, ठीक है, हम अंग्रेज़ी नहीं सीखेंगे, हम पैंट शर्ट नहीं पहनेंगे, हम ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, मतलब जितनी भी चीज़ें थी अंग्रेज़ों की वो हम नहीं करेंगे। और एक ग्रुप ये था कि वो अंग्रेज़ी सीख रहे थे, अंग्रेज़ों के कॉलेज में जाते, इंग्लैंड चले जाते थे।
इंग्लिश को सीखने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए वहाँ चले जाते थे, ठीक है। तो क्या हुआ था कि ये जो ngugi wa thaiangu था ये भी प्रो ब्रिटिश था, ठीक है, ये भी अंग्रेज़ों के हामी था जब अंग्रेज़ अफ्रीका में थे। इसने भी अंग्रेज़ों के दौर में इंग्लिश में राइटिंग की थी, ठीक है। जितनी भी स्टोरीज़ लिखे थे, नावल्स लिखे थे, ठीक है, जितने भी जानराज थे उनमें ये इसने जो काम किया था वो अंग्रेज़ी लैंग्वेज में किया था। लेकिन जब अफ्रीका आज़ाद हुआ, अफ्रीका के जो मुल्क थे अंग्रेज़ों के कब्ज़े से आज़ाद हो गए, तो कुछ वक्त बाद इसको ख़याल आया ngugi wa thaiangu को। इसने कहा कि क्या हम ग़ुलाम हैं? क्यों हमारा जो अपना लैंग्वेज है उसमें इतना पावर नहीं है? क्या हमारा कल्चर इतना रिच नहीं है कि हमारी जो कल्चर की स्टोरीज़ हैं, हमारी जो नॉर्म्स एंड रेगुलेशन हैं, कि क्या वो इतने मतलब लो स्टैंडर्ड के हैं? उसने कहा कि नहीं, हमारा जो लैंग्वेज है वो बहुत स्टैंडर्ड लैंग्वेज है, हमारा कल्चर बहुत स्टैंडर्ड है, हमारी सारी चीज़ें बहुत स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड है, ठीक है। हम अगर आज के बाद हम लिखेंगे अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे, अफ्रीकन लैंग्वेज में लिखेंगे, आज के बाद हम अंग्रेज़ी को तर्क कर, करते हैं। मतलब क्या हुआ कि ये मतलब अंग्रेज़ी को इसने रद्द कर दिया और एक थ्योरी पेश की जिसमें इसने कहा कि हम अंग्रेज़ी को यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। आज के बाद हम जितना भी राइटिंग करेंगे अपने कल्चर पे करेंगे। उसमें क्या करेंगे कि अंग्रेज़ों का जो मकरू चेहरा है, अंग्रेज़ों ने जो हम पे मुज़ालिम किए हैं, अपनी जो एलिगेशंस हम पे लगाए हैं, उसका उसको हम आंसर करेंगे अफ्रीकन लैंग्वेज में, क्योंकि हमारा लैंग्वेज जो है वो बहुत रिच है, हमारी आवाज़ दूसरों तक पहुंच सकती है अपनी लैंग्वेज के थ्रू। तो अब क्या हुआ, कुछ लोग इसको फॉलो करने लग गए, उन्होंने राइटिंग स्टार्ट की अफ्रीकन लैंग्वेज में। लेकिन इसमें एक था chinua Achebe, उसने theory of appropriation पेश की। Theory of appropriation क्या थी? इसने उसने क्या कहा chinua Achebe ने कि नहीं, हम अंग्रेज़ी को ही यूज़ करेंगे और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ही यूज़ करेंगे। अंग्रेज़ी के ज़रिए हम अपना जो लैंग्वेज है उसको प्रमोट करेंगे, अपने कल्चर को प्रमोट करेंगे। इसने मज़ीद ये कहा कि इंग्लिश जो है ये गॉड की तरफ से हमारे लिए एक गिफ्ट है, ये एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज़ के डिफरेंट लोग इसको लिखना पढ़ना जानते हैं, ठीक है। तो हमारे साथ अंग्रेज़ों ने जो नाइंसाफ़ियाँ की है, हम पे जो इल्ज़ामात लगाए हैं, हमारे कल्चर को बुरा भला कहा है, हमें लूटा गया है, तो जितनी भी मतलब ये चीज़ें हैं ये हम इन उन लोगों के ख़िलाफ़ करेंगे, अंग्रेज़ी की लैंग्वेज में ही करेंगे, क्योंकि दुनिया के ज़्यादातर लोग अंग्रेज़ी को जानते हैं, ठीक है। इसके ज़रिए हम अपनी फीलिंग्स को, अपनी जो लोक दास्तान है, इनको हम प्रमोट करेंगे, अपनी लैंग्वेज को हम प्रमोट करेंगे। अब हमारी जो लैंग्वेज की टर्म्स हैं जो छोटे छोटे होते हैं ना, हमारे प्रोवर्ब्स है, आइडियम्स है, ठीक है, मुहावरे, जितने भी ये चीज़ें हैं ये हम प्रमोट करेंगे। दोस्तों आप लोग अगर chinua Achebe का एक नावल है थिंग्स फॉल अपार्ट, जो कि हार्ट ऑफ डार्कनेस के रिएक्शन में लिखा है। हार्ट ऑफ डार्कनेस जोसेफ एंड्रयू ने लिखा था, जो कि इंग्लिश राइटर था। उसने एलिगेशन लगाए थे अफ्रीकन लोगों पे कि इन लोगों का कल्चर नहीं है, इन लोगों का जो है लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, मतलब डिफरेंट उन लोगों पे इल्ज़ामात लगाए थे। तो उसके रिएक्शन में जो chinua Achebe था उसने अंग्रेज़ी में ये नावल लिखा, जिसमें उसने कहा कि हमारी जो कल्चर है उसमें म्यूज़िक का अपना सिस्टम था, उसमें रिलीजन था, उसमें नॉर्म्स थे, उसमें जो बड़े बड़े लोग थे मतलब उनकी स्टेटस के लिहाज से उनका एक टाइटल हुआ करता था, मतलब एक बहादुर है, बहादुर बंदा है, मतलब जो नाइट किस्म का बंदा होता था, ठीक है, जो कि जंगजू किस्म का बंदा होता था उसका अपना एक टाइटल होता था, अमीर बंदे का अपना टाइटल होता था, शरीफ बंदे का अपना एक टाइटल होता था। मतलब ये एक कल्चर की रिचनेस की निशानियाँ हैं, ठीक है, कि उस कल्चर में क्या क्या था, हर बंदे का अपना एक स्टेटस था। तो थिंग्स फॉल अपार्ट ये एक पोस्ट कॉलोनियल वर्क है। तो समराइज़ करता हूँ कि जो theory of abrogation था उसको पेश किया था ngugi wa thaiangu ने। उसमें क्या कहा था, उसने कहा था कि हम अंग्रेज़ी इंग्लिश लैंग्वेज को नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि हमारा जो लैंग्वेज है वो रिच है, हमारा कल्चर रिच है, ठीक है, आज के बाद हम अंग्रेज़ी को यूज़ नहीं करेंगे, अपनी लैंग्वेज यूज़ करेंगे। तो इसकी रिएक्शन में chinua Achebe ने थ्योरी पेश की, theory of appropriation. तो इसने कहा कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है ये गॉड की तरफ से एक गिफ्ट है, इसके थ्रू हम अपनी फीलिंग्स को, अपनी थॉट्स को, अप, हमारे साथ जो नाइंसाफ़ियाँ हुई है, हम अपनी लैंग्वेज को, अपनी रिलीजन को, अपनी कल्चर को ये प्रमोट कर सकते हैं। दुनिया के दूसरे जो कोनों में लोग रहते हैं उन तक हम अपनी आवाज़ पहुंचा सकते हैं। तो हमें इंग्लिश को abrogate नहीं करना चाहिए, बल्कि इसके थ्रू हमें अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल हम इंग्लिश में लिखेंगे तो लेकिन इंग्लिश का जो नावल हो, हमारा जो स्टोरी है, जो राइटिंग है, उसमें हम अपनी डिक्शन यूज़ करेंगे, अपनी आइडियम्स यूज़ करेंगे, अपनी प्रोवर्ब यूज़ करेंगे, ताकि दूसरी जो लोग हैं वो हमारी लैंग्वेज में इंटरेस्ट लें, ठीक है, हमारी जो प्रोवर्ब्स हैं उसको सर्च करें, उसके मुतालिक जानें, ठीक है, तो लोगों को हमारी लैंग्वेज के मुतल्लिक और भी नॉलेज हासिल हो जाएगा और हमारा जो कल्चर है, हमारा जो लैंग्वेज है, ये भी प्रमोट होता जाएगा। तो दोस्तों ये थी theory of appropriation and theory of abrogation. अगर आप लोगों को इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, अगर ना हो तो आप लोग व्हाट्सएप पर भी मुझसे राब्ता कर सकते हैं। Thank you very much.